नमस्कार दोस्तों, gk Sansar में आप सभी का स्वागत है। आज हम सब BAAL VIKAS का पार्ट फोर देखेंगे, क्योंकि पार्ट वन टू थ्री हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है। जिन लोगों ने नहीं देखा है वो उनके लिए मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ, वहाँ से जाकर देख सकते हैं। और अगर आपको जीके जीएस का ट्रिक्स चाहिए तो वो भी अवेलेबल है, आप जाकर प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। और भी CTET BTET से रिलेटेड जैसे कि BAAL VIKAS एवं SHIKSHA SHASHTRA, PSYCHOLOGY के भी वीडियो अवेलेबल हैं, आप जाकर चेक कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा प्रयास पसंद आता है तो चैनल को subscribe करें और video पसंद आने पर लाइक और शेयर करें। और ये जो हमारा होगा वो BAAL VIKAS के अंतर्गत समाजीकरण प्रक्रियाएं और जो उस पर टॉपिक है वो है सामाजिक विश्व और बालक। और आप सबके लिए मैंने एक M T H for all नाम से चैनल स्टार्ट किया है, उसमें रीजनिंग और आपको मैथ से रिलेटेड ट्रिक्स मिलेंगे। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो आप चैनल को subscribe कर सकते हैं। हमारा फीचर चैनल में आपका M T H for all channel add है, वहाँ से आप जाकर उसे subscribe कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है सामाजिक विश्व और बालक। पहले हम बात करते हैं समाजीकरण की अवधारणा के बारे में। तो इसमें समाजीकरण से न केवल मानव जीवन का प्रभाव अखंड तथा सतत रहता है। सतत मैंने मैं बताया था पिछली बार भी कि सतत मतलब होता है, सतत मतलब क्या होता है, निरंतर चलने वाला, मतलब हमेशा चलते रहने वाला, ठीक है, सतत रहता है। बल्कि इसी से मानवोचित गुणों का विकास भी होता है और व्यक्ति सुसभ्य व सुसंस्कृत भी बनता है, ठीक है। उसके बाद समाजीकरण के कुछ महत्वपूर्ण अभिकर्ता जो हैं वो माता-पिता, समवयस्क समूह, विद्यालय, धार्मिक संस्थाएं और जनसंचार माध्यम जैसे दूरदर्शन आदि हैं, ठीक है। उसके बाद समाजीकरण का जो कार्य है समाज में रहकर ही संभव है, न कि समाज से अलग रहकर। समाजीकरण का जो कार्य है वो समाज में रहकर ही संभव है, समाज से बाहर रहकर इसको हम पूरी तरह से नहीं कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं समाजीकरण के कारक के बारे में। तो इसमें आता है पालन पोषण, सहानुभूति, सहकारिता, निर्देश, आत्मीकरण, अनुकरण, सामाजिक शिक्षण, पुरस्कार एवं दंड जो है वो समाजीकरण के कारक है। और बालकों का जो समाजीकरण करने वाला तत्व है वो है आपका बालक जो जन्म के समय जो होता है वो कोरा पशु होता है। कोरा पशु कहने का मतलब होता है उसे कुछ नहीं पता होता है। वह समाज के अन्य व्यक्तियों तथा सामाजिक संस्थाओं के संपर्क में आकर सामाजिक क्रियाओं में भाग लेता है। वैसे वैसे वह अपनी पा-, पार्श्विक प्रवृत्ति पर नियंत्रण करते हुए सामाजिक मूल्यों तथा आदर्शों को सीखता है। ठीक है, पहले जो होता है तो हम बिल्कुल जीरो होता है, उसे कुछ नहीं पता होता है, जानवर की तरह होता है, पशु की तरह होता है। लेकिन समाज के अन्य व्यक्तियों तथा सामाजिक संस्थाओं के संपर्क में आकर वो सामाजिक क्रियाओं में भाग लेता है और वैसे वैसे उन पे सामाजिक मूल्यों तथा आदर्शों को सीखता है। बालक का समाजीकरण करने वाले जो तत्व हैं वो निम्न हैं। कौन कौन से हैं? वो है आपका वंशानुक्रम, परिवार, पड़ोस, स्कूल, बालक के साथी मतलब फ्रेंड और समुदाय आदि। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं समाजीकरण में अध्यापक की भूमिका क्या होती है और क्या होनी चाहिए। तो विद्यालय केवल शिक्षा का एक औपचारिक साधन नहीं है। ठीक है, विद्यालय जो है वो केवल शिक्षा का एक औपचारिक साधन नहीं है, बल्कि यह बच्चे के समाजीकरण की प्रक्रिया को तीव्र गति प्रदान करता है। बच्चे का जो समाजीकरण होता है विद्यालय में तीव्र गति से होता है। इसमें शिक्षक की भूमिका अहम होती है। ठीक है, परिवार के बाद विद्यालय निवास स्थान है। बच्चों का जो होता है घर के बाद जो सबसे ज़्यादा समय बीतता है वो विद्यालय में ही बीतता है, जहाँ बालक शिक्षक के माध्यम से सामाजिक एवं सांस्कृतिक मूल्यों को सीखता है। और घर के बाद विद्यालय में ही जो बालक होता है वो शिक्षक के माध्यम से सामाजिक और सांस्कृतिक मूल्यों को सीखता है। समाजीकरण की प्रक्रिया में शिक्षक का सर्वप्रथम कार्य किया है कि वह बालक के माता-पिता से संपर्क स्थापित करे तथा बालकों की रुचियां तथा मनोवृत्तियों के विषय में ज्ञान प्राप्त करे। जो शिक्षक का सर्वप्रथम कार्य होना चाहिए वो होना चाहिए बालक के माता-पिता से संपर्क स्थापित करें और बालक की क्या रुचि है उसके बारे में जानें और उस विषय को जानकर उस पर उसको आगे बढ़ने में प्रेरित करें। और बालकों को सामाजिक कार्य हेतु शिक्षक को चाहिए कि वह उनके साथ स्नेह व सहानुभूति पूर्ण व्यवहार करें। शिक्षकों को होना चाहिए बालकों के प्रति सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार करना। ठीक है, उसके बाद बच्चे के समाजीकरण में परिवार एवं माता-पिता की भूमिका क्या होनी चाहिए। समाजीकरण करने वाली संस्था के रूप में परिवार व माता-पिता का असाधारण महत्व है। माँ के त्याग और पिता की सुरक्षा में रहते हुए बालक जो कुछ सीखता है वह उसकी जीवन की अस्थायी पूंजी होती है। ठीक है, माँ के त्याग और पिता की सुरक्षा में रहते हुए बालक जो भी सीखता है वह उसकी जीवन की अस्थायी पूंजी होती है। बच्चे को नियमित रूप से खाने पीने की, पहनने की तथा रहने की सीख उसे माँ से मिलती है। ठीक है, जो खाने पीने की, पहनने की जो सीख मिलती है वो माँ से मिलती है। इससे बच्चे के मन में एक सुरक्षा की भावना पनपती है जो कि उसके जीवन को स्थिर तथा दृढ़ बनाती है, जो उसके व्यक्तित्व का विकास करती है। उसके बाद आता है माता और पिता से बच्चे की अधिकतर आवश्यकताएं पूरी होती हैं। जो अधिकतर आवश्यकताएं जो हैं वो माता पिता से ही पूरी होती है। परिवार में ही बच्चे को सर्वप्रथम यह ज्ञात होता है कि उसे कौन-कौन से काम करने चाहिए और किन-किन कार्यों से बचना चाहिए। ठीक है, हमारे पेरेंट्स जो होते हैं, माता पिता होते हैं, वही बताते हैं कौन-कौन सी कार्य करनी चाहिए, कौन-कौन सी कार्य करने से बचना चाहिए। परिवार एक समाज में अनुकूलित होने की प्रक्रिया को समायोजन कहते हैं। परिवार एवं समाज में जो अनुकूलित होने की प्रक्रिया है उसे समायोजन कहते हैं, जो समाजीकरण की प्रक्रिया का अभिन्न अंग है। परिवार में रहकर बच्चा माँ बाप से सामाजिक उत्तरदायित्व का अर्थ, क्षमा का महत्व और सहयोग की भावना सीखता है तथा अपनी मौलिक धारणाओं, आदर्शों एवं शैलियों की रचना करता है। बच्चा जो है वो अपने माँ बाप से सामाजिक उत्तरदायित्व का अर्थ, क्षमा का महत्व और सहयोग की भावना सीखता है तथा मौलिक धारणाओं को, आदर्शों की शैली की रचना करता है। ठीक है, माँ बाप की सामाजिक प्रतिष्ठा एवं परिवार के आर्थिक स्तर का भी बच्चे के समाजीकरण पर प्रभाव पड़ता है। और आइए जानते हैं कि समाजीकरण में खेल की क्या भूमिका है। तो खेल को बालक की रचनात्मक, जन्मजात, स्वतंत्र, आत्मप्रेरित, स्फूर्तिदायक, स्वलक्षित तथा आनंददायक प्रवृत्ति कहा जाता है। ठीक है, क्या क्या कहा जाता है? रचनात्मक, जन्मजात, स्वतंत्र, आत्मप्रेरित, स्फूर्तिदायक, स्वलक्षित, तथा आनंददायक प्रवृत्ति कहा जाता है। खेल क्रियाओं द्वारा बालकों को आत्माभिव्यक्ति आत्माभिव्यक्ति का अवसर मिलता है, जिसके कारण उसके समाजीकरण में सहायता मिलती है। सामूहिक खेलों से आदान प्रदान की भावना का विकास होता है। खेल के माध्यम से बच्चों में समूह के नेतृत्व के गुणों का विकास होता है। खेलों में कुछ विशिष्ट नियम एवं अनुशासन का पालन करना होता है। यह बालक को अनुशासित होने में सहायता प्रदान करता है। ठीक है, खेलों में कुछ जो नियम होते हैं वो अनुशासन का पालन करने में बच्चों को उसके द्वारा अनुशासित होने में सहायता करता है। खेल में हार जीत का अनुभव बच्चों में सहन शक्ति का विकास करता है, जो समाजीकरण के अत्यंत आवश्यक है। खेल में जो हार और जीत जो होता है उसके अनुभव से बच्चे को समाजीकरण में अत्यंत लाभ मिलता है और जो कि समाजीकरण में अत्यंत आवश्यक भी है। थैंक यू फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपको video पसंद आई होगी। अगर आपको video पसंद आई तो video को लाइक कर और शेयर कर मुझे सपोर्ट करें और चैनल को भी subscribe करें। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद।